सभी देश्वासियों को आदर पूरवग नवश्खार कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दोरां तमाम देश्वों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुए है पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मृत्ति हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ साथियों एक वाइरस ने एक वाइरस ने दुनिया को तहस्त नहस्त कर दिया है विश्व भर में करोडों जिंदगीयों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिंदगी बचाने में एक प्रकार चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है लेकिन ठकना, हारना, तूटना, बिखरना मानव को मिंजूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्दी से ही लगातार सुनते आए है कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले कि दुनिया को वैश्शिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही है उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो यह हमारा सपना ही नहीं यह हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हां सास्त्रों में कहां गया है एश्व पन्था यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत साथियों एक राष्ट के रूप में आज हमें एक बहुत एहम मोड पर खड़े हैं इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई है एक संदेश लेकर आई है एक आउसर लेकर आई है मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूं जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज दो लाग PPE और दो लाग N95 मास बनाए जा रहे हैं ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकर्प के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पूरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृति भारत के संस्कार उस आत्मंदिर भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्मंदिर भरता की बात करता है तो आत्म केंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्मंदिर भरता में संसार के सूख सहयोग और शांती की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मामती हो जो अपनी आस्था में माता भुमी ही पुत्तो अहम पृत्विया इसकी सोच रखती हो जो पृत्वी को मा मानती हो वो संस्कृती वो भारत भुमी जब आत्म निर्भर बनती है तब उससे एक सुखी समरुद्ध विश्व की संभावना भी सुनिस्चित होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रभाव भारत के कारियों का प्रभा विश्व कल्यान पर पढ़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है तीबी हो कूपोशन हो पोलियो हो भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पढ़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वर्मिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल मानव जीदवगन को तनाव से मुक्ती दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज भारत की दवाईयां एक नई आशा लेकर पहुंचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारती अगर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है एक सो तीस करोर दे सवाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल्प साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब सम्रत्य था सोने की चिडिया कहां जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जकड गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पूर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की राह पर अटल है याद करिए इस सताब्दी की शरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्लोलोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाइ चेन को और आधुनिक बनाएंगे यह हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दीन देखे हैं हर तरफ सिर्फ सिर्फ मलवा ही मलवा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मनो कच्छ मौत की चादर ओड़कर सो गया हो उस परिस्तिति में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच्छ उठखडा हुआ कच्छ पड़ा कच्छ बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल पशक्पी है हम ठान लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल पशक्पी ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भव्य इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पीलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकी कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इंफास्ट्रक्शर एक ऐसा इंफास्ट्रक्शर जो आधुनिक भारत की पहचान बनेंगे तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टिम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकी 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी क्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुवत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस ववस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूं यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्ब बैंक के फैसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सबके जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है यह आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्ध्योक गरह उद्ध्योक हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है यह आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं देश के उस किसान के लिए हैं जो हर सिती हर मौसम में देश वास्यों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है यह आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए हैं जो इमानदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है यह आर्थिक पैकेज भारत ये उद्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है। कल्षे सुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक पकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी। साथियों, आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है। आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम, अधिक समर्थ नजर आई हैं। वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में, किसान की जेब में पहुँच पाएगा। लेकिन यह हुआ, वो भी तब हुआ, जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे, ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे, जंधमन, आधार, मोबाइल, जे ए एम, जेम की त्री सक्ति से जुड़ा, सिर्फ एक रिफॉम था, जिसका असर हमने अभी देखा। अब रिफॉम्स के उस दायरे को व्यापक कर रहा है, नई उचाई देनी है, ये रिफॉम्स, खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे, ताकि किसान भी ससकत हो, और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में, क्रिशी पर कम से कम असर हो, ये रिफॉम्स, रेशनल टैक्स सिस्टम, सरव और स्पस्ट नियम कानूं, उत्तम इंफास्रेक्टर, समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्सिच, और मजबूत फाइनांचिल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे, ये रिफॉम्स, बिजनेश को प्रोसाइट करेंगे, निवेश को आकरशित करेंगे, और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे, साथियों, आत्म निर्भरता, आत्म बल और आत्म विश्वाज से ही संबव है, आत्म निर्भरता, ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीश परधा के लिए भी देश को तयार करती है, और आज ये समय की मांग है, कि भारत हर्ष परधा में जीते, ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए, इससे समझते हुए, आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है, इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी, और क्वालिटी भी सूनिश्चित होगी, साथियों, ये संकट इतना बड़ा है, कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है, लेकिन इनी परिश्टितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष सक्ती, उनकी संयम सक्ती का भी दर्शन किया है, खास कर हमारे जो रेड़ी वाले भाई बहने हैं, ठेला लगाने वाले हैं, पट्री पर सामान बेचने वाले हैं, जो हमारे स्रमिक साती हैं, जो गरों में काम करने वाले भाई बहने हैं, उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं, तपच्या किया है ज्याक किया है ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को मैसूस नहीं किया अब हमारा कर्टब यह है उन्हें ताकत पर बनाने का उनके आर्थिक हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का इसे ध्यान में रखते हुए गरीब हो स्रमीक हो प्रवासी मद्दूर हो पशुपालक हो हमारे मच्वारे साती हो संगटिक छेत्र से हो या संगटिक छेत्र से हर तपके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महतोपूर्ण फैसलों का एलान किया जाएगा साथियों कोरोना संगट में हमें लोकल मैनुफैक्चरिंग लोकल मार्केट लोकल सप्लाइचेन इसका भी महत्वा बराबर समझा दिया है संगट के समय में लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है हमें इस लोकल ने ही बचाया है लोकल सिर्फ जरूरत नहीं बलकि हम सबकी जिम्मेदारी है समय ने हमें सिखाया है कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं वो भी कभी ऐसे ही बिल्कुल लोकल थे लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया उनका प्रचार शुरू किया उनकी ब्राणिंग की उन पर गर्व किया तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए वो प्रोड़क्स अपने लोकल के लिए वोकल बनना है लोकल के लिए वोकल बनना है न सिर्फ लोकल प्रोड़क्स खरिदने हैं बल्कि उनका गर्व से प्रचार भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और बढ़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात महसूस करता हूं याद करता हूं जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आग्रे किया था ये भी कहां था कि देश के हैंड्लूम वर्कर्स को सपोर्ट करें आप देखिए बहुत ही कम समय में खादी और हैंड्लूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स दर पर पहुँच गई इतना ही नहीं उसे आपने बड़ा ब्रांड भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रयास्ता लेकिन परणाम मिला बहुत अच्छा परणाम मिला साथियों सभी एक्सपर्स बताते हैं साइंटिस्ट बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना की इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे दोगजदूरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चराण लोगडाउन फोर पुरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मैसे पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम कोरोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम शुखम अर्थात जो हमारे वश में हैं जो हमारे नियंत्रण में हैं वही सूख है आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को 130 करोड देश्वास्यों की प्राण सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन पर्व भी होगा अब एक नई प्राण शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है जब आचार विचार कर्तव भाव से सराबोर हो करमडता की पराकाष्टा हो कौशल्य की पूजी हो तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत-बहुत शुबकामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्त का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत-बहुत धन्यवाद ताजा तकी खबरों के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें और विल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें